नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिंटू कुमार अपने सहयोगी मुरारी लाल मीणा के साथ, और मैं इस समय जहां मौजूद हूं, मैं हूं मानसरोवर जोड़, जहां पर अटल सेवा केंद्र और अन्य दो स्कूलें हैं सरकारी और एक निजी शिक्षण संस्थान है। यहां पर मैं फ़िलहाल खड़ा हुआ हूं और आप देख सकते हैं जहां मैं खड़ा हुआ हूं वहां पर काफ़ी हज़ारों लीटर पानी व्यर्थ बह रहा है। आप देख सकते हैं, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि जो पानी है वो व्यर्थ बह रहा है। किस लिए बह रहा है? ये पानी जलदाय विभाग की लापरवाही के चलते बह रहा है। ये इसलिए बह रहा है कि जो पानी की जो राइजिंग लाइन है, जहाँ से नल खोला जाता है, वहाँ काफ़ी बड़ी संख्या में, काफ़ी दूरी में लाइन है वो क्षतिग्रस्त हो रही है। इससे काफ़ी दिनों से जो ग्रामीण है, स्थानीय लोग हैं, वो परेशान हैं। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनसे भी हम जानने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ की जो सड़क, सड़क जो आप देख सकते हैं, एक तलैया जो पानी का जो भरा होता है उस तरीके से ये फिलहाल जो सड़क है वो बन चुकी है। ये जो सड़क मार्ग है मुख्य सड़क मार्ग है और यहाँ पर दो तो सरकारी स्कूलें हैं जहाँ पर स्कूली बच्चे हैं वो काफ़ी परेशान दिखते हैं। इन पानी में कैसे चल पाते हैं वो, काफ़ी कई बार यहाँ हादसा भी हो गया है, सड़क हादसा भी इन पानियों में, और जो सीसी सड़क थी वो भी पानी भरने से टूट चुकी है। केवल वो इसीलिए यहाँ पर हुआ है कि जलदाय विभाग कितना लापरवाह बना हुआ है। हालांकि एक तरफ तो सरकार पानी के लिए इतने दावे करती है, लेकिन नारायणपुर कस्बे की स्थिति आप फिलहाल देख सकते हैं। जलदाय विभाग की जो लापरवाही है वो आप, और इस समय फिलहाल जो बजे हैं मात्र सात बजे, सुबह के सात बजे का ये हाल है, जबकि इस समय नल खोला जा रहा है मोहल्ले में पानी के लिए, और एक मोहल्ला जहाँ पर इतना हजारों लीटर पानी व्यर्थ बह जाता है, लेकिन कई ऐसे मोहल्ले भी हैं जहाँ पर पानी बिल्कुल भी नहीं पहुँचता है। अगर ये जो क्षतिग्रस्त लाइन है ये अगर ठीक हो जाए तो काफ़ी मोहल्ले हैं वो इस पानी से तरबतर हो सकते हैं, पीने के पानी से। हमारे साथ बुजुर्ग व्यक्ति भी मौजूद हैं, युवा भी मौजूद हैं। वो इसीलिए मौजूद हैं कि काफ़ी समय से ये लोग परेशान हैं। क्या नाम है बाबा आपका?
मालाराम।
बाबा ये बताओ, जो पानी यहाँ भरा हुआ है कितने समय से भर रहा है ये पानी, जो लाइन?
कई साल से, काफ़ी साल से।
तो आप जैसे ये पानी काफ़ी सालों से भरा हुआ है,
सुनवाई नहीं करता है हमारी, लाइन को ठीक ही नहीं करने आता है, बताओ क्या करा तो फिर।
तो यहाँ से इससे काफ़ी परेशानी वगैरह तो होती है,
परेशानी होती है, बच्चा आते हैं स्कूल में जाते हैं आते हैं, कपड़ा भीगते हैं उनका। हमारा भी एक दिन तो मैं भी गिर गया।
तो आप देख सकते हैं कि जो पानी यहाँ भरा हुआ है, मैं आपको बता दूं यहाँ पर दो सरकारी स्कूलें हैं, एक मानसरोवर जोड़ के ऊपर है और एक जहाँ मैं खड़ा हूँ सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर महात्मा ज्योतिबा फुले संस्थान भी है, यहाँ अटल सेवा केंद्र भी है, यहाँ पटवारी वगैरह, यहाँ जो प्रशासनिक और सरकारी जो कर्मचारी हैं वो यहाँ बैठते हैं, लेकिन सब अपनी आंखें मूंद कर बैठे हुए हैं। और भी यहाँ युवा मौजूद हैं, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
राकेश।
राकेश जी, जो यहाँ पर आप देख सकते हैं हजारों लीटर पानी व्यर्थ बह रहा है, कभी आपने जलदाय विभाग के जो आला अधिकारी हैं उनको बताया?
जलदाय विभाग के आला अधिकारी को काफ़ी बार सूचित कर दिए हमने, लेकिन उन्होंने उनकी तरफ से कोई कार्रवाई नहीं होती है। आते हैं, टेप लगा के फिर चले जाते हैं, फिर ये चालू हो जाता है। अभी तो इस पानी की स्टार्टिंग है, जैसे जैसे टाइम बीतेगा यहाँ तक भर जाएगा ये। और यहाँ हमारे जो वार्ड नंबर तेरह में जो पानी जाना चाहिए वो पानी जा नहीं पाता और यहीं निकल जाता है। आ,
मैं ये कह रहा हूँ, यहाँ जो, यहाँ से जो पानी की जो सप्लाई है ये कौन कौन से मोहल्ले में जाती है यहाँ से पानी की सप्लाई?
ये मेन लाइन भी लीकेज है, गुआरियों का मोहल्ला, जैसे डूंगरी का मोहल्ला, बांसबेरी साल, मेन मार्केट, वार्ड नंबर तेरह, इधर राजपुरा मोहल्ला, खोड़ मोहल्ला, इन सभी में इनकी सप्लाई जाती है।
और भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे भी हम जानने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से जलदाय विभाग लापरवाह बना है। अगर ये क्षतिग्रस्त लाइन अगर ठीक कर दी जाए तो आप देख सकते हैं इससे काफ़ी नुकसान हो रहा है। यहाँ के जो स्थानीय लोग, अभी भी जो पानी है वो पूर्ण रूप से बह रहा है, काफ़ी नुकसान यहाँ होता है हर बार। काफ़ी मोटरसाइकिल जो दोपहिया वाहन चालक है वो भी यहाँ स्कूल वगैरह में आते हैं या कभी आते हैं तो वो यहाँ इस खड्डे में गिर जाते हैं। जो सीसी सड़क थी वो भी इस पानी भरने से टूट चुकी है यहाँ पर। और भी हम लोगों से यहाँ जानने की कोई, क्या नाम है सर आपका?
मुकेश।
मुकेश जी, जो पानी यहाँ भरा हुआ है कितने समय से भरा हुआ है ये?
ये कई दिन हो गए इसको तो।
तो ये बताओ जैसे इससे जो परेशानी वगैरह होती है स्कूल,
परेशानी है वो वहाँ तक जाता है, देखो पानी कहाँ तक जा रहा है। छोटे छोटे बच्चे आते हैं, गिर जाते हैं। और खोड़ मोहल्ला में पानी नहीं जाता है, पूछता ही नहीं है वहाँ पर। महीने में एक टैंकर गिराते हैं रोज को।
अगर ये लाइन अगर ठीक हो जाए तो?
ठीक हो जाए तो बढ़िया काम हो जाए, वहाँ वहाँ तक पानी पूछे, आगे तक पानी पूछता ही नहीं है।
तो आप देख सकते हैं जो ये पानी जो यहाँ से निकल रहा है, राइजिंग लाइन है ये, और ये जो बड़ी टंकी है यहाँ पर, उस टंकी से कनेक्टिविटी है इसकी, और खोड़ मोहल्ले वगैरह में यहाँ से पानी जाता है। अगर यहाँ के जो स्थानीय लोग भी हैं, और भी हम स्थानीय लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं।
पानी जाता ही नहीं है।
क्या नाम है सर आपका?
जी, मेरा नाम मनीष होगा।
मनीष जी, ये बताइए जो यहाँ परेशानी वगैरह हो रही है कितने समय से हो रही है? और
सर ये लमसम साल भर के ऊपर हो गई है। बाकी देख रहे हो आप पानी कैसे जा रहा है। अभी धीरे धीरे ये रोड पे आएगा, धीरे धीरे बच्चे आएंगे, हज़ारों बच्चे निकलते हैं। उसमें जैसे गाड़ियों का भी आना जाना है, कीचड़ भी है, बच्चों को वापस भी घर जाना पड़ रहा है। काफ़ी बुजुर्ग भी गिर चुके हैं आज। जैसे अभी अभी एक बुजुर्ग ने आपके सामने बताया है कि परेशानी इतनी हो रही है कि ये हमारे घर में तो पानी पहुँच नहीं पा रहा, और यहाँ से हम पानी ले लेके अपने कभी यहाँ से लेके जाते हैं, कभी पड़ोसी से टंकी देख रहे हो आप, कभी यहाँ से लेके जाते हैं। जल विभाग विभाग कोई वो नहीं देख रहा कि आते हैं यहीं से चले जाते हैं कि भाई पानी की परेशानी क्यों है। एक सामने भी वहाँ से भी लीक हो रहा है, तो अब आप देख लो सर, ये दो तीन जगह से लीकेज हो रहा है, चार तीन चार जगह से ही होगा।
लगभग कितनी जगह से लीकेज हो रहा है यहाँ से?
बाकी आप खुद देख रहे हो प्रेजेंट में, आ, मतलब आपको बताने की जरूरत नहीं होगी, खुद आप देख रहे हो कितने गड्ढे भरे हुए हैं, बाइकें कैसे निकल रही हैं, अब यहाँ से बच्चे कैसे निकलेंगे।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी हम ये मौके पर हम यहाँ पर मौजूद हैं, इसीलिए हम यहाँ सुबह सात बजे मौके पर यहाँ पहुँचे। लेकिन और मैं सबसे बड़ी जो बात है वो मैं बता दूँ आपको, आप ये जो खंबा देख रहे हैं, इस खंबे में एक स्टे वायर है जो अर्थिंग वगैरह बनी हुई है इसमें, और अर्थिंग बनी हुई है इसमें, यहाँ पानी भरा हुआ होता है हमेशा, और इस पानी की वजह से आप देख सकते हैं करंट मारता है ये। यहाँ पर कई बार जो मवेशी वगैरह हैं, कोई जानवर हैं, वो भी इस बिजली का करंट का शिकार हो चुके हैं। हम ज़्यादा जानकारी ये जो यहाँ पे जो दुकानदार हैं इनसे लेने की कोशिश करेंगे कि यहाँ हमारे साथ स्थानीय ग्रामीण हैं जो खंबे में आप देख रहे थे कि यहाँ पर पानी भरने से जो स्टे वायर है उसमें भी अर्थिंग वगैरह हो जाती है और करंट आता है, इससे कई बार हादसा वगैरह भी हो गया है। क्या नाम है सर आपका?
चौथमल नाम है मेरा।
चौथमल जी, जो ये अभी खंबा है इसमें स्टे वायर लग रहा है, क्या है ये?
लाइट का है इसमें करंट आता है कई बार।
पानी वानी भरने से?
पानी भरा है देखो ना तो रिश्ते वायर में सब में पानी भरा है देख रहा।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी लापरवाही यहाँ जलदाय विभाग आखिरकार कब इस समस्या को लेकर वो चेत करेगा।
कोई नाली नहीं है कुछ भी नहीं है यहाँ पानी भरा है।
और सबसे बड़ी जो बात है यहाँ पर, यहाँ काफ़ी मवेशी वगैरह, गाय वगैरह ये यहाँ इधर से गुजरती हैं तो ज़रूर वो करंट का शिकार हो जाती है। कई बार तो बड़ा हादसा भी हुआ है और भी काफ़ी जनप्रतिनिधियों वगैरह को भी इन लोगों ने बताया, लेकिन आज तक इसकी कोई सुनवाई नहीं हुई है। अब देखने की बात है, और मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगा जो लीकेज जो हो रहा है, कितना व्यर्थ पानी यहाँ, हज़ारों लीटर पानी यहाँ व्यर्थ बह रहा है, कितनी लापरवाही आप देख सकते हैं। ये जो क्षतिग्रस्त लाइन है उसी का पानी ये नाली के रूप में बह रहा है। अगर ये क्षतिग्रस्त लाइन ठीक कर दी जाए तो ज़रूर यहाँ पर खोड़ मोहल्ले जो आधा दर्जन से अधिक जो मोहल्ले हैं वो पानी की पूर्ति हो सकती है उन मोहल्लों की। अब देखने की बात यही है कि जलदाय विभाग आखिरकार ये क्षतिग्रस्त लाइन जो जिस तरीके से ये पानी भरा हुआ है यहाँ पर, कब तक इस समस्या का सुध लेता है वो। कैमरामैन मुरारी मीणा के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए bintu ki nazar.